दोस्तों, एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम हर के लाइफ में होते रहती है और उसको बोलते हैं muscle cramps, जिसको हम लोग हिंदी में मांसपेशी के ऐंठन बोल सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा डिस्क्राइब क्यों, आपको मैंने कभी आपने अंगड़ाई लिया है रात को सोते वक्त और सडनली पैर के मसल सारे कॉन्ट्रैक्ट कर गए और बहुत ज़बरदस्त पेन होती है, दो मिनट तक आप बात नहीं कर पाते, आंख से आंसू आने लगती है और धीरे धीरे दो मिनट बाद वो cramp खत्म हो जाती है। ये cramp अगर आपको हो रही है तो ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज़रूरी है। Cramps क्यों होती है? ये मसल्स हमारे जो मांसपेशी है वो कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, क्यों करती है? इसके छः सात कारण है। पहला कारण है ओवर यूज और exercise of the muscles, unaccustomed exercise, जो आप अभी तक नहीं करते थे वैसा कोई एक्सरसाइज कर दिया तो मसल्स में cramp हो सकता है। डिहाइड्रेशन, हमारे बॉडी में पानी की कमी हो तो डिहाइड्रेशन से भी ये cramp होता है। इलेक्ट्रोलाइट, अगर बहुत ज़्यादा पसीना आ रहा है और आप नमक खा नहीं रहे हैं तो इलेक्ट्रोलाइट की कमी हो जाने से भी ये cramp होता है। आजकल दो बहुत कॉमन बीमारी हो गई है, विटामिन डी की कमी और कैल्शियम की कमी, इन दोनों की वजह से भी cramp बहुत कॉमन होती है। और ये देखा जाता है जो लोग फिजिकली एक्टिव नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी एकदम नहीं है, जो योग वगैरह नहीं करते हैं, उनको cramp जल्दी होती है। और cramp का मैं एक बता दूं, जिनको डायबिटीज़ है, जिनकी उम्र बढ़ रही है, उनको cramp होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो चलिए अब करना क्या चाहिए, अगर cramp हो जाए तो क्या करना चाहिए? पहला तो cramp अगर हो गया तो उसको जाने दीजिए और उसके बाद आपको cramp जिस मसल्स में हुआ है उसको आप स्ट्रेच कर सकते हैं, धीरे धीरे स्ट्रेच कीजिए, धीरे धीरे उसको रिलैक्स करिए और उससे इमीडिएटली रिलीफ मिल जाती है आपको। और धीरे धीरे फिर एक्सरसाइज और मसाज भी उसके ऊपर कर सकते हैं। एक और काम कर सकते हैं, हीट थेरेपी, गर्म पानी कीजिए, उसमें तौलिया डालिए, तौलिया को आपके वो मसल्स के ऊपर रैप करिए, इससे देखा जाता है ये पेन बहुत जल्दी खत्म हो जाते हैं। मॉइस्ट हीट बोलते हैं जिसको सौना में भी किया जा सकता है। एक रोलर मिलता है जो बहुत सारे आप देखेंगे जिम वगैरह में होता है, वो रोलर को भी उस मसल्स के ऊपर अगर आप रोल करवाते हैं उससे भी काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। एंटीऑक्सीडेंट बहुत परिमाण में लीजिए, एंटीऑक्सीडेंट मिलता है फ्रूट्स और वेजिटेबल्स में, जितना खाएंगे, और प्रोटीन भी अच्छे से खाइए, प्रोटीन दालों में होता है, मिक्सचर ऑफ दाल्स खाते शुरू रखिए, उससे बहुत फ़ायदा होता है। और एक बात और आपको बता दूं, अगर आपको cramp हो रहा है तो आपको एक और चीज़ करना होगा और वो है आपको खाने में रेगुलरिटी रखना पड़ेगा और हाइड्रेशन मतलब पानी पीते रहना होगा। पानी ज़्यादा पीने से काफ़ी डिहाइड्रेशन ख़त्म होती है और cramp कम आने के चांसेस हैं। दो चीज़ आप ज़रूर कर लीजिए अगर cramp की प्रॉब्लम है, एक तो कैल्शियम खाना चालू कर दीजिए, और कैल्शियम के लिए मैंने आपको बोला था पान के दुकान का चूना मंगा लीजिए और हर दिन एक मटर दाने जितना चूना आप खाइए, उससे कैल्शियम की इससे अच्छा कहीं सोर्स नहीं होता है। और विटामिन डी जरूर लीजिए, उसकी इंजेक्टेबल भी मिलती है और विटामिन डी के टैबलेट्स मिलते हैं, तो इससे विटामिन डी की कमी आपकी पूरी हो जाती है और cramp होने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो दोस्तों ये सारी बातें आपको जानकारी होनी चाहिए। Cramp हर के लाइफ में होता है and you should prevent it. Thank you so much. मिलते हैं आपको। मेरा नाम dr. Bimal Chhajer है, आपको मालूम है heart का ट्रीटमेंट करते हैं हम लोग बिना bypass, बिना angioplasty. एज अ हॉबी मैं आपको बहुत सारे नए नए हेल्थ टॉपिक्स के बारे में बताता हूँ और आपको अगर ये सारी बातें अच्छी लगी है तो आपके दोस्तों को बताइए और आप किसी से भी पूछेंगे cramp आता है, बोलता है हाँ होता है, तो आप ज़रूर विटामिन डी थ्री और ज़रूर कैल्शियम लीजिए, ज़्यादा पानी पीजिए, एक्सरसाइज कीजिए regularly. Thank you so much.